आज इस वीडियो में मैं आपसे बात करने वाला हूँ कि अगर आपको कोई भी वीडियो भेजना है, जैसे मान लीजिए आप बैठे हैं दिल्ली में एंड आपको किसी मुंबई में बैठे शख्स को वीडियो सेंड करना है, और वीडियो छोटा मोटा वीडियो नहीं, मान लीजिए दस घंटे का वीडियो आपको सेंड करना है मुंबई में, आप दिल्ली में बैठे हैं एंड आपको ऑनलाइन मुंबई में सेंड करना है, तो वो आप कैसे कर सकते हैं? ये हम सभी जानते हैं, व्हाट्सअप, Facebook, Twitter, Instagram, इन सब के ज़रिए आप एक लिमिटेड अमाउंट में ही वीडियो सेंड कर सकते हैं। एक मिनट, दो मिनट, पाँच मिनट, मतलब समझ रहे हैं आप, व्हाट्सअप पर बहुत कम लिमिट में आप वीडियो सेंड कर सकते हैं, ज़्यादा में आप कर ही नहीं सकते। एंड वो जो आप कम कर रहे हैं वो भी आप व्हाट्सअप कंप्रेस कर देता है, यानी कि उसकी क्वालिटी घटा देता है। तो ऐसा कोई तरीका नहीं है जिससे आप वीडियो सेंड करें दस घंटे, बीस घंटे, कितने भी हो, मतलब कितना भी बड़ा वीडियो हो आप सेंड करें, उसकी क्वालिटी भी कम ना हो एंड कितना भी बड़ा वीडियो हो वो तुरंत सेंड हो जाए। तो वो आप कैसे कर सकते हैं? I am sure आपने ये परेशानी कभी ना कभी फेस ज़रूर की होगी। तो आज इस वीडियो में मैं आपसे इसी के बारे में बात करने वाला हूँ कि आप कोई भी कितना भी बड़ा वीडियो किसी को भी कैसे सेंड कर सकते हैं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो हम यहाँ बात कर रहे हैं telegram एप्लीकेशन की। देखिए, telegram एप्लीकेशन कुछ व्हाट्सएप की तरह ही है। व्हाट्सएप एंड telegram दोनों मिलते जुलते हैं, दोनों application end to end encryption पर चलते हैं। जो लोग नहीं जानते हैं कि एंड टू एंड इनक्रिप्शन क्या होता है, मैं उन्हें समझा दूं कि एंड टू एंड इनक्रिप्शन का मतलब होता है भेजने वाला एंड रिसीव करने वाला, बीच में कोई भी नहीं देख सकता आपका मैसेज कि आप किसको क्या सेंड कर रहे हैं। अगर आप किसी को मैसेज सेंड कर रहे हैं तो वो आप देख सकते हैं एंड जो रिसीव कर रहा है वो देख सकता है। अदरवाइज जो बीच में अथॉरिटी जैसे internet service provider and Telegram application, ये लोग कुछ भी नहीं देख सकते कि आपने किसको क्या सेंड किया है। समझिए मेरी बात आप। तो दोनों application WhatsApp and Telegram end to end encryption पर काम करते हैं। अब देखिए, व्हाट्सअप ज़्यादा लोगों को इसलिए नहीं पसंद है क्योंकि व्हाट्सअप Facebook का है एंड Facebook हमारा डेटा यूज करती है एंड इसीलिए वो telegram एप्लीकेशन चलाते हैं। एंड telegram एप्लीकेशन से आप वीडियो, फोटोज़ कुछ भी सेंड कर सकते हैं एंड चैट भी कर सकते हैं और किसी से भी चैट कर सकते हैं। ज़रूरी नहीं है कि वो आपके कांटेक्ट में ही हो। व्हाट्सअप में ज़रूरी है कि वो आपके कांटेक्ट में हो एंड telegram में ज़रूरी नहीं है कि वो आपके कांटेक्ट में हो, क्योंकि telegram पर यूजर नेम भी चलता है एंड व्हाट्सअप पर यूजर नेम नहीं चलता है। ठीक है, हम व्हाट्सअप की बात नहीं कर रहे हैं अभी। देखिए, Telegram application end to end encryption पर काम करता है एंड telegram एप्लीकेशन से आप वीडियो, म्यूजिक, फोटोज कुछ भी किसी को भी सेंड कर सकते हैं। वीडियो आप कितना भी बड़ा सेंड कर सकते हैं, वो मैं आपको वीडियो के स्टार्टिंग में ही बता चुका हूँ कि व्हाट्सअप, Facebook पर आप एक लिमिटेड अमाउंट में ही वीडियो किसी को सेंड कर सकते हैं, लेकिन ये नियम telegram पर लागू नहीं होता है। तो मुझे ये आपको बताने की ज़रूरत नहीं है कि telegram एप्लीकेशन से बहुत सी पायरेटेड मूवी भी शेयर की जाती हैं। ऑफकोर्स अगर वहाँ से कितना भी बड़ा आप वीडियो सेंड कर सकते हैं तो वहाँ से पायरेसी तो फैलेगी, ये हम सभी जानते हैं। तो वहाँ से पायरेटेड मूवी और भी बहुत सारी चीज़ें मुझे बताने की ज़रूरत नहीं है, आप समझ गए होंगे। और भी बहुत सारी चीज़ें गर्लफ्रेंड बॉयफ्रेंड, बॉयफ्रेंड अपनी गर्लफ्रेंड को सेंड करते हैं, आप समझ गए होंगे। तो इतना काफ़ी है। एंड देखिए telegram एप्लीकेशन व्हाट्सअप से ज़्यादा सिक्योर है। अगर मुझे बोला जाए कि आप व्हाट्सअप एंड telegram में क्या चूज़ करोगे, तो मैं अपनी बताऊं, अपनी, ये मेरा ओपिनियन है, तो मैं telegram को चूज़ करूंगा, क्योंकि telegram हम जैसों के लिए ही बनाया गया है कि हमारा डेटा कोई यूज ना करे। एंड telegram एप्लीकेशन की आज तक ऐसी कोई खबर नहीं आई कि telegram एप्लीकेशन का कहीं डेटा लीक हो गया हो, किसी कंपनी को बेच दिया गया हो या कोई कंपनी यूज कर रही हो। एंड व्हाट्सअप Facebook का है, एंड Facebook हमारा डेटा आप जानते ही हैं क्या करती है। तो आई होप कि आप समझ गए होंगे। एंड अगेन आप telegram एप्लीकेशन से कुछ भी किसी को भी सेंड कर सकते हैं। एंड हाँ, मेरा आपसे बस ये एक ही रिक्वेस्ट है कि आप telegram एप्लीकेशन से कुछ भी ऐसा ना करें जिससे आपको इन फ्यूचर भविष्य में परेशानी झेलनी पड़ेगी, जैसे पायरेटेड मूवी वगैरह, आप समझ गए होंगे। एंड वीडियो को लाइक करके Share कर दीजिए अपने दोस्तों, अपने फ्रेंड, अपनी फैमिली, जहां भी Share कर सकते हो कर दीजिए, क्योंकि मैं आपके लिए रोज़ एक ऐसी नई वीडियो लाता रहता हूं एंड आपको कुछ नया नया सिखाता रहता हूं। मैं मिलता हूं आपसे किसी नई वीडियो में नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।